हाय एवरीवन, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कनेक्शंस के ऊपर, जो कि दोस्तों हमारे पास दो टॉप हैं, एक बेस है, दो एम्पलीफायर्स हैं, एक स्टेबलाइज़र है एंड दोस्तों एक हमारा Mixer है। तो दोस्तों आज मैं आपको इन सभी के कनेक्शंस के बारे में बताऊंगा, कैसे आपको कनेक्शंस करने हैं, कैसे आपको बेस चलाना है एंड कैसे आपको टॉप चलाना है। ठीक है दोस्तों, एंड आपको Mixer कैसे ऑपरेट करना है एंड कैसे आप कनेक्शंस कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको मैं बहुत ही सरल तरीके से बताऊंगा, आप दोस्तों कभी भी कनेक्शंस भूलेंगे नहीं। मैं आपको इजी तरीके से हर एक चीज़ समझाऊंगा, हर एक पॉइंट भी बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाली है, वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे दो टॉप लिए हैं, एक बेस लिया है, दो एम्पलीफायर एंड एक स्टेबलाइज़र एंड एक Mixer मैंने यहाँ पे ऐड किया है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आपको मैं बता दूँ, जो हमारे एम्पलीफायर हैं या हमारे टॉप हैं या बेस हैं, ये आपको केवल कनेक्शंस के बारे में बताऊंगा दोस्तों, वाट के बारे में नहीं बताऊंगा। मैं आपको ये नहीं बताऊंगा कि आप इसमें इतने वाट का स्पीकर लगाएं या इतने वाट का होना चाहिए, मैं आपको ये नहीं बताऊंगा, केवल आपको कनेक्शंस के बारे में बताऊंगा। अपने दोस्तों वाटेज, स्पीकर के वाटेज एंड एम्पलीफायर अपने मैचिंग के हिसाब से लगाइएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैंने यहाँ पे दो टॉप लिए हैं, एक बेस है। तो दोस्तों दो टॉप बता देता हूँ आपको कनेक्शंस कैसे करने हैं। दोस्तों टॉप के अंदर अंदर की बात कर रहा हूँ, अंदर आपको पैरेलल ही कनेक्शंस करने हैं। आपको बता दूँ, अगर आपको पैरेलल या सीरीज कनेक्शंस नहीं पता है कैसे किए जाते हैं, तो दोस्तों हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, वो वाला दोस्तों आप वीडियो मेरा पहले देख लीजिएगा, तभी दोस्तों आप इस वीडियो को देखें। ठीक है, तो दोस्तों हम दो टॉप एक एम्पलीफायर पे चलाएंगे और दोस्तों जो एक हमारा बेस बचा वो भी हम दोस्तों दूसरी एम्पलीफायर पे चलाएंगे। दोनों चीज़ें हम एक एम्पलीफायर पे नहीं चलाएंगे। ठीक है दोस्तों, आपको अलग अलग कनेक्शंस करके बताऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने दो टॉप लिए हैं, दो टॉप के अंदर हमें पैरेलल ही कनेक्शंस करने हैं और दोस्तों बाहर भी आपको पैरेलल ही कनेक्शंस करने हैं, तभी दोस्तों हमारा इम्पीडेंस टू ओम बनेगा। और यहाँ पे दोस्तों मैंने एक एम्पलीफायर ली है, जो कि दोस्तों एक कॉमन का ऑप्शन दिया गया है एंड दोस्तों टू ओम का है और फोर ओम का है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे दो टॉप लिए हैं, तो तो दोस्तों हमारे दो टॉप का इम्पीडेंस बन जाता है टू ओम। तो दोस्तों हम जो हमारे प्लस एंड माइनस होते हैं, एक रेड होता है एक ब्लैक होता है। ठीक है, तो दोस्तों ब्लैक वाला आपको कॉमन में लगा देना है एंड दोस्तों रेड वाला आपको टू ओम में लगा देना है। ठीक है, तो दोस्तों ये हमारा कनेक्शंस पहले हो गया टॉप और एम्पलीफायर का। ठीक है, अब बताते हैं बेस और एम्पलीफायर का आपको कैसे कनेक्शंस करना है। तो दोस्तों एक हमारे स्पीकर होता है एट ओम का, इसके अंदर भी आपको दोस्तों पहले कनेक्शंस करने हैं। एक बेस हमारा बन जाता है फोर ओम का। तो दोस्तों दूसरी एम्पलीफायर में आपको एक दोस्तों आपको ब्लैक वाला लगाना है कॉमन में, और दोस्तों जो दूसरा हमारा रेड वाला बचा वो दोस्तों आपको लगाना है फोर ओम में। तो दोस्तों हमारे यहाँ पे दोनों चीज़ मतलब कनेक्ट हो चुके हैं, बेस और टॉप एम्पलीफायर से कनेक्ट हो चुके हैं। अब दोस्तों हम बताएंगे आप एम्पलीफायर को Mixer से कैसे कनेक्ट करेंगे, कनेक्शंस कैसे करेंगे।
तो दोस्तों हमारी एम्पलीफायर के पीछे बैक सेटिंग में आपको दोस्तों इनपुट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है एंड दोस्तों आउटपुट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और दोस्तों हमारे Mixer के अंदर आपको केवल आउटपुट का ही ऑप्शन देखने को मिलता है। इसमें दोस्तों आप जो जैक होती है सिक्स पॉइंट, आप यहाँ पे दोस्तों मोनो जैक का यूज़ कर सकते हैं या दोस्तों आप एक्सएलआर का भी यूज़ कर सकते हैं। जैसी आपकी ऑप्शन हो वैसे ही आप अपना केबल यूज़ कीजिए। तो दोस्तों जो हमारी एक एम्पलीफायर है जिसमें हम टॉप चला रहे हैं, ठीक है दोस्तों, उस एम्पलीफायर का जो इनपुट है, ठीक है दोस्तों, इनपुट उठा के आपको दोस्तों उसमें लगा के आपको आउटपुट डाल देना है Mixer में, ठीक है दोस्तों। ये हमारी एक एम्पलीफायर कनेक्ट हो गई है Mixer से। अब दोस्तों जिस पे हम बेस चला रहे हैं वो आपको एम्पलीफायर कनेक्ट करना है। तो दोस्तों उसमें भी, भी आपको सेम करना है, उसमें भी, भी इनपुट आउटपुट है, आपको इनपुट में सेक्शन में लगाना है एंड दोस्तों दूसरे आपको राइट वाले में इंसर्ट कर देना, चाहे लेफ्ट में कीजिए, वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आपको दोस्तों इनपुट को आउटपुट में कनेक्ट करना है, ठीक है दोस्तों। एम्पलीफायर से इनपुट लेना है और Mixer में आउटपुट कर देना है। दोस्तों ये हमारी हो गई अलग-अलग एम्पलीफायर के बारे में। अगर दोस्तों हम एम्पलीफायर दो हैं हमारी दोस्तों, आपको एम्पलीफायर से एम्पलीफायर कनेक्ट करना है, आपको Mixer में एक ही आउटपुट लाना है, तो दोस्तों आपको दोस्तों इनपुट एक ही लाना है Mixer के अंदर। तो दोस्तों आप इस तरह कनेक्शंस कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारी दो एम्पलीफायर हैं, दोनों एम्पलीफायर में इनपुट आउटपुट होता ही है। तो दोस्तों हमें इनपुट को आउटपुट में कर देना है, ठीक है। तो दोस्तों दूसरी एम्पलीफायर में बचा हमारा इनपुट, और इनपुट उठा के आपको Mixer के आउटपुट में डाल देना है, कनेक्ट कर देना है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों हमारी चाहे इस तरह से कनेक्शंस कर लीजिए, चाहे दोस्तों अलग-अलग कर लीजिए, चाहे दोस्तों आप एक ही कनेक्शंस कीजिए, मतलब एक ही जैक आपको लानी है Mixer में, ठीक है दोस्तों। इस तरह से कनेक्शंस कर सकते हैं। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं स्टेबलाइज़र के कनेक्शंस के बारे में। तो दोस्तों हमारे स्टेबलाइज़र के अंदर भी इनपुट आउटपुट होता है, ठीक है दोस्तों। जो दोस्तों हमारी दो एम्पलीफायर है एंड एक Mixer है, वो दोस्तों आपको स्टेबलाइज़र में लगा देना है आउटपुट सेक्शन में। एंड दोस्तों जो हमारा बचा इनपुट सेक्शन वो आपको बिजली में लगा देना है, मतलब जनरेटर में लगा देना है, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों जो हमारी फ़ोन वाली लीड होती है, ठीक है, थ्री फाइव सिक्स एम एम की जो जो हमारी आती है, चाहे वो आप दोस्तों लैपटॉप में लगाइए चाहे फ़ोन में लगाइए, वो आपको कहाँ पे इंसर्ट करनी है, तो दोस्तों वो आपको Mixer में इंसर्ट करनी है, ठीक है। मोनो जैक आपको दोस्तों Mixer में किसी भी चैनल में लगा देना है, क्योंकि दोस्तों ये हमारे चार चैनल का Mixer है। आपको दोस्तों मोनो वाली Mixer के अंदर लगा देना है एंड सिक्स फाइव थ्री एम एम की जो जैक है वो आपको अपने लैपटॉप में या दोस्तों मोबाइल में इंसर्ट कर देनी है। अब दोस्तों आपका सेटअप हो गया चालू, मतलब ऑन कीजिए, आप चालू कीजिए, बजाइए, चलेगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया है कनेक्शंस कैसे करने हैं, सभी प्रकार के कनेक्शंस बता दिए हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं आप ये कनेक्शंस नहीं भूलेंगे। मैंने आपको बहुत ही सरल तरीके से बताया है और ऐसे ही कनेक्शंस हमारे सभी एम्पलीफायर से एक स्पीकर में होते हैं, ठीक है दोस्तों। आपको ऐसे ही कितने भी चाहें आप टॉप या बेस लगा लें, ऐसे ही कनेक्शंस किए जाते हैं, ठीक है।
तो दोस्तों मैंने आपको कनेक्शंस के बारे में बता दिया है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी अगर नॉलेज मिली हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके जाएं एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि दोस्तों जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूं नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।